Welcome to Pankaj commerce classes. आप सभी Jharkhand PGT एस्पिरेंट्स का एक बार फिर से स्वागत है हमारे Practice Set 16 में। आज की इस प्रैक्टिस सेट में हमने इंक्लूड किए हैं question cost volume profit and standard costing के। बेसिकली इसमें कॉस्ट अकाउंटिंग के क्वेश्चंस इंक्लूड किए गए हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, समविच्छेद बिंदु वो है जहां break even point is that where. Option देखिए, ए निम्नतम लाभ होता there is minimum profit, B निम्नतम हानि होती there is minimum loss, C अधिकतम लाभ होता there is maximum profit, D न लाभ होता है न हानि there is neither profit nor loss. तो इसका राइट आंसर डी है, जहां पर न लाभ होता है और न हानि होती, इसे हम ब्रेक इवन पॉइंट के नाम से जानते हैं। समविच्छेद बिंदु वो बिंदु है जिस पर break even point is the point at which, option देखिए, ए कुल आगम कुल लागत के बराबर होती, total revenue is equal to total cost, B अंशदान कुल स्थायी लागत के बराबर होता, contribution margin is equal to total fixed cost, C न लाभ होता है न हानि, there is no profit and no loss, D उपर्युक्त सभी ऑल ऑफ द एबव। तो इसका राइट आंसर होगा डी। ऐसे ये तीनों के तीनों कंडीशन ही ब्रेक इवन पॉइंट की पहचान है, तो यहाँ पर D will be the right answer. Next question है, समविच्छेद बिंदु रुपए में break even point in rupees में अगर करना होगा तो किस फार्मूले से करेंगे? ऑप्शन देखिए, A fixed cost upon PV ratio, B fixed cost upon C cost per unit, C fixed cost upon PV ratio into hundred और D PV ratio upon fixed cost. तो देखिए इसका राइट आंसर होगा A fixed cost upon PV ratio. ये समविच्छेद बिंदु यानी कि रुपयों में अगर कैलकुलेट करना हो ब्रेक इवन पॉइंट तो इस फार्मूले का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुरक्षा की सीमा जिसको एमओएस यानी कि मार्जिन ऑफ सेफ्टी बोलते हैं, उसका फार्मूला देखिए, A sales minus fixed cost, B sales minus variable cost, C sales minus total cost और D sales minus break even point. तो इसका राइट ऑप्शन होगा, राइट आंसर है D sales minus break even point is the formula of calculating margin of safety. Next question है, समविच्छेद बिंदु इकाइयों में ज्ञात करने के लिए कुल स्थायी लागत को किससे यानी कि इससे विभाजित किया जाता है? To obtain the break even point in unit total fixed cost are divided by, किससे डिवाइड करते हैं? ऑप्शन देखिए, प्रति इकाई परिवर्तनशील लागत variable cost per unit, B प्रति इकाई स्थायी लागत fixed cost per unit, C PV ratio profit volume ratio और डी प्रति इकाई अंशदान कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा कि अगर समविच्छेद यानी कि to break even point in units में कैलकुलेट करना हो जिस पर टोटल फिक्स्ड कॉस्ट किससे डिवाइड किया जाता है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट डिवाइड किया जाता है कंट्रीब्यूशन पर यूनिट से। D will be the right answer. Next question देखिए, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो का फार्मूला क्या है, पीवी रेशियो का फार्मूला क्या है? तो देखिए सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट बराबर कंट्रीब्यूशन होता है। और यहाँ पे देखिए बी ऑप्शन है सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट यानी कि contribution upon sales into hundred, fixed cost upon PV ratio into hundred और डी नन ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर होगा B, that is sales minus variable cost बराबर क्या आ जाता है, कंट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इंटू हंड्रेड होता है। अब कंट्रीब्यूशन बराबर क्या होता है, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट। तो यहाँ पर B will be the right answer. Next question है, स्थिर लागत में वृद्धि का समविच्छेद बिंदु पर क्या प्रभाव पड़ेगा? What will be the effect on break even point by the increase in fixed cost. इनका मतलब है अगर फिक्स्ड कॉस्ट बढ़ेगी तो ब्रेक इवन पॉइंट पर क्या असर आएगा। कॉस्ट बढ़ने से ब्रेक इवन पॉइंट जहां पर नो प्रॉफिट नो लॉस होता है क्या फर्क आएगा? तो ऑप्शन देखिए, ए कमी होगी ब्रेक इवन पॉइंट में, या बी वृद्धि होगी इंक्रीज होगा, सी कोई परिवर्तन नहीं नो चेंज, और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा दैट इज वृद्धि होगी, इंक्रीज होगा। वो ब्रेक इवन पॉइंट पर क्या इफेक्ट आएगा, ब्रेक इवन पॉइंट इंक्रीज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवर्तनशील लागत में कमी का समविच्छेद बिंदु पर क्या प्रभाव पड़ेगा? Same question, what is the effect on of decrease in variable cost on BP. अगर वेरिएबल कॉस्ट में डिक्रीज होती है तो ब्रेक इवन पॉइंट पे क्या असर आएगा? तो ऑप्शन देखिए, ए कमी होगा डिक्रीज, बी वृद्धि होगी इंक्रीज, सी कोई परिवर्तन नहीं नो चेंज, डी इनमें से कोई कोई नहीं, नन ऑफ दी. तो इसका राइट आंसर होगा कि इसमें कमी होगी, decrease will be the right answer. Next question है, समविच्छेद चार्ट में वाई अंश दर्शाता है। In break even chart Y axis represent. Option देखिए, ए विक्रय की मात्रा इकाइयों volume of sales in units, B विक्रय का मूल्य रुपए में value of sales in rupees, और सी लागत एवं विक्रय रुपए में cost and sales in rupees, D उत्पादन का मूल्य रुपए में value of production in rupees. तो इसका राइट आंसर है सी, दैट इज लागत एवं विक्रय रुपए में। समविच्छेद बिंदु में वाई चार वाई अंश क्या दर्शाता है, लागत एवं विक्रय कॉस्ट और सेल्स रुपीज में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वास्तविक लागत और प्रमाप लागत के मध्य अंतर को कहते हैं। The difference between actual cost and standard cost is, यानी कि स्टैंडर्ड कॉस्ट जो होती है तो स्टैंडर्ड कॉस्ट से जब हम एक्चुअल कॉस्ट का डिफरेंस निकालते हैं तो क्या आता है कैलकुलेट होकर के। ऑप्शन देखिए, लाभ प्रॉफिट आता है, बी भेदात्मक लागत डिफरेंशियल कॉस्ट आती है, सी विचरण वेरिएंस आता है, और डी सुरक्षा की सीमा मार्जिन ऑफ सेफ्टी। तो इसका राइट आंसर होगा सी। यहाँ पर हम विचरण यानी कि वेरिएंस यानी कि डिफरेंस को कैलकुलेट करते हैं। प्रमाप लागत विधि में प्रमाप लागत की तुलना से की जाती, किससे की जाती है? In standard costing standard cost is compared with.
प्रमाप लागत, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, प्रमाप लागत विधि में प्रमाप लागत की तुलना से की जाती है। ऑप्शन देखिए, कहते हैं in standard costing standard cost is compared with, किससे कंपेयर करते हैं? तो देखिए ऑप्शन ए परिवर्तनशील लागत वेरिएबल कॉस्ट, बी वास्तविक लागत एक्चुअल कॉस्ट, सी अनुमानित लागत एस्टिमेटेड कॉस्ट, डी स्थिर लागत फिक्स्ड कॉस्ट। तो इसका राइट आंसर होगा बी एक्चुअल कॉस्ट, यानी कि वास्तविक लागत। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में स्टैंडर्ड कॉस्ट हमेशा एक्चुअल कॉस्ट से कंपेरिजन किया जाता है, स्टैंडर्ड कॉस्ट को एक्चुअल कॉस्ट से कंपेयर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रमाप लागत विधि में शामिल standard costing involves the, option देखिए ए बजट लागतों का निर्धारण, setting of budgeted cost, B प्रमाप लागत का निर्धारण, determination of standard cost, C अनुमानित लागत का निर्धारण, fixation of estimated cost, D उपर्युक्त तीनों का निर्धारण, all the above, all the above. तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि प्रमाप लागत का निर्धारण, determination of standard cost. Next question देखिए, आधारभूत प्रमाप स्थापित किए जाते हैं, basic standard is established for किसके लिए? ऑप्शन देखिए ए अल्पावधि के लिए, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए, चालू अवधि के लिए, करंट पीरियड के लिए, सी अनिश्चित अवधि के लिए, इनडेफिनिट पीरियड के लिए, डी अल्प एवं दीर्घ दोनों अवधि के लिए, short and long both periods के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, चालू अवधि के लिए, करंट पीरियड के लिए ही बेसिक स्टैंडर्ड स्टैब्लिश किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रमाप लागत होती है, स्टैंडर्ड कॉस्ट क्या है? ऑप्शन देखिए ए लागत जो अधिकतम लाभ प्रदान करती है, the cost that gives maximum profit, B आगामी समय के लिए लक्ष्य लागत, a target cost for the period ahead, C विगत समय की औसत उत्पादन लागत, the average cost of production in the last period, D वास्तविक लागत से सदैव ऊंची लागत, always greater than actual cost. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? C will be the right answer, विगत समय की और की औसत उत्पादन लागत, यानी कि the average cost of production in the last period. Next question देखिए, सामग्री की वास्तविक लागत और प्रमाप लागत के अंतर को कहा जाता है, difference between actual cost of material. जैसे मटेरियल का एक्चुअल कॉस्ट है और उसकी जो स्टैंडर्ड कॉस्ट है तो इसको क्या कहते हैं? ऑप्शन देखिए सामग्री मूल्य विचरण, material price variance, B material सामग्री लागत विचरण, मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, सी सामग्री प्रयोग विचरण, मटेरियल यूजेस वेरिएंस, डी सामग्री उत्पत्ति मात्रा विचरण, मटेरियल यील्ड वेरिएंस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि सामग्री लागत विचरण, यानी कि material cost variance. Next question हो जाएगा इसका, निम्न में से कौन सा संबंध गलत, which one of the following relationship is incorrect. तो देखिए ऑप्शन देखिए इसमें material cost variance is equal to material price variance plus material uses variance. B है MCV is equal to MPV material price variance is equal to material mix variance material yield variance. C है MCV is equal to MPV plus MUV plus MMV और डी है MCV plus is equal to MPV plus MRUV plus MMV। तो देखिए इसमें से पूछा गया कि कौन सा सम, कौन सा संबंध जो है वो गलत है। तो देखिए इसमें गलत वाला ऑप्शन अगर आप चुनेंगे तो इसका जो राइट ऑप्शन है that is material cost variance is equal to MPV plus MMV plus M M M Y V. Next question है, श्रम कार्य कुशलता की गणना के लिए कौन सा सूत्र सही है? Which is the correct formula for calculating labour efficiency variance. Labour efficiency variance को कैलकुलेट करने के लिए कौन सा फार्मूला सही है? तो A is equal to S R यानी कि स्टैंडर्ड रेंट, तो standard time minus actual time. B है एक्चुअल रेट और ये standard time minus actual time. C है standard rate standard time minus actual time worked और डी है actual rate bracket standard time minus actual time worked. तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा C, that is standard rate bracket standard time minus actual time worked. Next question is सामग्री मिश्रण की गणना के लिए कौन सा सूत्र प्रयोग किया जाता है? Which formula is used for calculating material mix variance, यानी कि एमएमवी को हम किस फार्मूले से कैलकुलेट करते हैं? तो ऑप्शन देखिए इसमें ए दिया हुआ है स्टैंडर्ड पर स्टैंडर्ड प्राइस ब्रैकेट में है S Q minus A Q, B है S P bracket R S Q यानी revised standard quantity minus actual quantity, C standard price standard quantity minus revised standard quantity, D actual price revised standard quantity minus actual quantity. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C, that is standard price bracket standard quantity minus revised standard quantity. कि निम्न में से कौन सा सामग्री प्रयोग विचरण पर्यायवाची नहीं है? Which is the not the synonym of material uses variance. इनमें से कौन सा मटेरियल यूजेस वेरिएंस नहीं है? ऑप्शन ए देखिए सामग्री संशोधित प्रयोग विचरण मटेरियल रिवाइज्ड यूजेस वेरिएंट, बी सामग्री मात्रा विचरण मटेरियल क्वांटिटी वेरिएंस और सी सामग्री कुशलता विचरण मटेरियल एफिशिएंसी वेरिएंस और डी उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है सामग्री मात्रा विचरण यानी कि मटेरियल क्वांटिटी वेरिएंस। देखिए इन सब में अगर मटेरियल यूजेस की बात करें तो रिवाइज्ड यूजेस है या एफिशिएंसी वेरिएंस है, लेकिन जब क्वांटिटी की बात आती है तो ये डिफरेंट है और यहाँ पर ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, अवधि लागत का अर्थ है पीरियड कॉस्ट मीन्स। ऑप्शन देखिए मूल लागत प्राइम कॉस्ट, बी स्थिर लागत फिक्स्ड कॉस्ट, सी परिवर्तनशील लागत वेरिएबल कॉस्ट, डी कुल लागत टोटल कॉस्ट। तो अवधि का मतलब ये होता है कि एक फिक्स्ड टाइम से कि आपकी और कॉस्ट लगे या ना हो, प्रोडक्शन करें या ना करें, लेकिन एक कॉस्ट है जो कि हमेशा कंज्यूम होती रहती है और वो होती है फिक्स्ड कॉस्ट। तो यहाँ पर B is the right answer, स्थिर लागत यानी कि फिक्स्ड कॉस्ट। तो ये थे आज के 20 क्वेश्चंस। जल्दी मिलेंगे हम नई प्रैक्टिस सेट लेकर के। Till then thank you, bye, take care.
Now, students can enjoy online mode of digital learning with official app of Pankaj Commerce Classes available in Play Store.